हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Study hacks चैनल पे। मैं आशा करता हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपनी तैयारी में जोरों शोरों से लगे होंगे। तो जैसा कि आपको पता है कि अभी हमारी english grammar की एक सीरीज स्टार्ट हुई है जिसमें मैं आपको english grammar एकदम बेसिक लेवल से बताऊंगा, ठीक है। तो लास्ट क्लास में मैंने आपको सारी फंडामेंटल चीजें या आप बोल सकते हो एकदम बेसिक बातें आपको बताई थी। आज की भी क्लास भी बेसिक पे ही होने वाली है, ठीक है। तो सबसे पहले हम अपना बेसिक कंप्लीट करेंगे, फिर हम आगे बढ़ेंगे, ठीक है। तो आज हम बात करेंगे सेंटेंसेज और क्लॉजेज के बारे में कि आखिर सेंटेंसेज होते क्या है और क्लॉजेज क्या होते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग जानेंगे कि सेंटेंस होता है क्या। वैसे तो मैंने आपको लास्ट क्लास में भी बताया था और यहाँ एक बार फिर से बताता हूँ कि सेंटेंस क्या होता है। तो सेंटेंस ग्रुप ऑफ वर्ड है जो क्या करता है, एक्सप्रेस करता है एक कंप्लीट थॉट, ठीक है। तो सेंटेंस एक वर्ड्स का समूह है जो कि आपको एक परस्पर क्या देगा, सोच, विचार, थॉट देगा, ठीक है। कोई मीनिंग देगा। किसी भी आप वर्ड का कलेक्शन कर लेते हो, ठीक है, ग्रुप ऑफ वर्ड का, तो वो एक सेंटेंस नहीं कहलाएगा जब तक वो क्या करे, एक कंप्लीट मीनिंग ना दे, ठीक है। तो उसके लिए क्या-क्या होनी चाहिए, तो सबसे पहले हमारे पास क्या होनी चाहिए, एक सब्जेक्ट होना चाहिए और एक Verb होना चाहिए, ठीक है। और ऑब्जेक्ट हमारा ऑप्शनल है, किसी में ऑब्जेक्ट हो भी सकता और किसी में नहीं भी हो सकता है, ठीक है। जैसे मान लो कि आपने वर्ड को अरेंज कर दिया, अ डॉल मेकिंग सैली इज, तो ये एक सेंटेंस नहीं कहलाएगा। इसमें सारे कुछ है लेकिन ये सेंटेंस नहीं कहलाएगा क्योंकि ये कंप्लीट थॉट नहीं दे रहा, ठीक है। तो इसका एक वे होता है लिखने का कि सबसे पहले क्या आएगा, सब्जेक्ट आएगा, फिर क्या आएगा, Verb आएगा, अगर फिर ऑब्जेक्ट है तो वो आएगा, ठीक। तो कंप्लीट सेंस क्या देगा कि Sally is making a doll, तो सैली क्या बना रही है, गुड़िया बना रही है, ठीक है। तो जब तक कंप्लीट थॉट नहीं मिलेगा हम उस ग्रुप ऑफ वर्ड को सेंटेंस नहीं कह सकते, ठीक है। Wendy and Kim are fighting, ठीक है। तो क्या जरूरत पड़ी हमें, सब्जेक्ट की जरूरत पड़ी। वेंडी एंड किम क्या है, सब्जेक्ट है, और क्या जरूरत पड़ा तो Verb, ठीक है। ऑब्जेक्ट यहाँ पे नहीं भी है फिर भी सेंटेंस क्या दे रहा है, कंप्लीट मीनिंग दे रहा है, कंप्लीट थॉट दे रहा है, ठीक है। Maggie is reading a book, it is raining, ठीक है, बारिश हो रही है, तो कंप्लीट सेंस है, ठीक है। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो ये एक बेसिक क्लास है, तो मैं आपको बेसिक चीजें इसलिए पढ़ा रहा हूँ ताकि आपको आगे चल के कोई भी परेशानी ना हो। लोग ये समझते हैं कि मुझे बेसिक चीज तो आ रही है, मैं इसको स्किप कर देता हूँ, तो आगे चल के उनको छोटी-छोटी चीजें और भी हेक्टिक होती चली जाती है और यहीं से प्रॉब्लम अराइज होता है और फिर आप ग्रामर में वीक होते चले जाते हैं, ठीक है। तो ओवर कॉन्फिडेंस हमेशा ले डूबता है, तो इसलिए जब भी आप शुरुआत करें तो जीरो लेवल से हमेशा पढ़े, क्योंकि जो चीज़ आपको लगता है कि आती है वो एक बार और पढ़ लोगे तो आपके लिए वो क्या हो जाएगा, रिवीजन हो जाएगा, ठीक है।
तो कोई भी अगर सेंटेंस का स्टेटमेंट जो शुरू होता है, ठीक, तो पहला जो लेटर होता है उस वर्ड का, ठीक है, वो क्या होना चाहिए, कैपिटल लेटर होना चाहिए, और फिर क्या होना चाहिए, सब्जेक्ट, Verb और लास्ट में एक पीरियड होना चाहिए, ठीक है। हो सकता है आपने पीरियड पढ़ा हो क्या होता है या नहीं पढ़ा हो, तो मैं बता दूं कि पीरियड क्या होता है। पीरियड किसी भी सेंटेंस के एंड में जो भी आप लगाते हो वो पीरियड कहलाता है। जैसे फुल स्टॉप हो गया, कॉमा हो गया, ठीक है, ये सब क्या है, पीरियड है, ठीक है, इसी को पीरियड बोलते हैं। जब पीरियड ऑफ, तो क्या है, ही ड्रू हॉर्सेस, ठीक है, एग्जाम्पल। तो ये क्या है, ये है पीरियड, जो यहाँ पे फुल स्टॉप हमने लगाया है, इसी को पीरियड बोलते हैं। Albert is my good friend, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। I hope आपको सारी चीजें क्लियर हो गई होगी, तो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे काइंड ऑफ Sentences, ठीक है। प्रीवियस क्लास में हम, मैंने आपको बता दिया था टाइप्स ऑफ Sentences, इंपेरेटिव वगैरह, ठीक है, इंट्रोगेटिव वगैरह सारी चीजें बताई थी। आज हम बात करेंगे काइंड ऑफ Sentences, ठीक है। तो मेनली तीन काइंड के सेंटेंस होते हैं, कौन कौन से, सिंपल सेंटेंस, कॉम्प्लेक्स सेंटेंस और Compound sentence, ठीक है। जैसे सिंपल सेंटेंस क्या होता है, तो जैसा कि ये नाम से क्लियर है कि ये सिंपल ही होना है, ठीक है, इस सेंटेंस को क्या होना है, सिंपल होना है। A sentence which has only one finite verb is called simple sentence. It may have non-finite verbs if required, ठीक है। तो ऐसा सेंटेंस जिसमें केवल एक फाइनाइट Verb हो, या फिर हो सकता है रिक्वायरमेंट हो तो नॉन फाइनाइट Verb भी हो सकते हैं, ठीक है, अगर रिक्वायरमेंट होगा तो जनरली इसमें एक फाइनाइट Verb ही होते हैं, ठीक है। तो आप अभी सोच रहे हो कि फाइनाइट Verb क्या होता है, नॉन फाइनाइट Verb क्या होता है, तो इन सारी चीजों को हम डिटेल में डिस्कस करेंगे जब मैं आपको Verb पढ़ाऊंगा। तभी आप याद रखना कि एक फाइनाइट Verb होता है, एक नॉन फाइनाइट Verb होता है, ठीक है। तो सिंपल सेंटेंस में क्या होना चाहिए, एक फाइनाइट Verb होना चाहिए। एग्जाम्पल से समझो, शी इज वॉकिंग, ठीक है, वह टहल रही थी। He has written a letter to help his son, उसने एक क्या लिखा, चिट्ठी लिखी, वो अपने सन की हेल्प करने के लिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं, नेक्स्ट बात कर लेते हैं कॉम्प्लेक्स सेंटेंस की, ठीक है। तो a complex sentence consist of a principal main clause with one और मोर सबऑर्डिनेट क्लॉजेज, ठीक है। तो कॉम्प्लेक्स सेंटेंस में क्या होगा, एक तो प्रिंसिपल क्लॉज होगा, ठीक है, जिसको हम लोग मेन क्लॉज कहते हैं, और उसके साथ ही साथ क्या होगा, एक या एक से अधिक सबऑर्डिनेट क्लॉज भी होंगे। तो क्लॉज मैंने आपको प्रीवियस क्लास में बताई थी, और आज हम डिटेल में जानेंगे कि प्रिंसिपल या मेन क्लॉज किसे कहते हैं और सबऑर्डिनेट क्लॉज कौन-कौन से होते हैं, ठीक है।
तो it mean that a complex sentence has more than one finite verb, ठीक है। तो इसका क्या मतलब है कि कॉम्प्लेक्स सेंटेंस में आपको एक से ज्यादा फाइनाइट Verb देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। और जो सबऑर्डिनेट क्लॉज होंगे वो ज्वाइन होंगे कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन से, ठीक है। तो जहां पे भी आपको कोऑर्डिनेटिंग सबऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन देखने को मिलेगा, ठीक है, सॉरी सबऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन देखने को मिलेगा, तो आप समझ लेना कि वो क्या है, कॉम्प्लेक्स सेंटेंस, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल I know, मैं जानता हूं, क्या जानता हूं, ठीक है, that he is a good man, वो क्या है, अच्छा व्यक्ति है, ठीक है। यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि आप कंजंक्शन से जुड़ा हुआ है, ठीक है। I know the man, मैं उस आदमी को जानता हूँ, किसको, who was here last month, जो यहाँ पे लास्ट मंथ में था, मैं उस आदमी को जानता हूँ, ठीक है। When you do this work I shall help you with money, ये सब क्या है, कॉम्प्लेक्स सेंटेंस के एग्जाम्पल है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है compound sentence. तो compound sentence क्या होते हैं, तो a compound sentence consist of two और मोर प्रिंसिपल क्लॉज, ठीक है। तो compound sentence में क्या होंगे, दो या दो से अधिक प्रिंसिपल क्लॉज होंगे, अब बोल सकते हो इसको मेन क्लॉज होंगे। और हमने क्या पढ़ा कॉम्प्लेक्स में कि एक प्रिंसिपल क्लॉज होगा और एक से ज्यादा क्या होगा, सबऑर्डिनेट क्लॉज होंगे, ठीक है। तो जहां पे आपको सबऑर्डिनेट क्लॉज देखने को मिलेंगे, मैं आपको ये चीज आगे डिस्कस में बताऊंगा कैसा पहचानोगे कि ये सबऑर्डिनेट क्लॉज है या फिर मेन क्लॉज है। तो आपको compound sentence पहचानना आ जाएगा कि उसमें एक से ज्यादा आपको प्रिंसिपल क्लॉज देखने को मिलेंगे, ठीक है। These clauses are joined by coordinating conjunction, ठीक है। तो compound sentence में क्या होगा, कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन होगा, और कॉम्प्लेक्स सेंटेंस में क्या होता है, सबऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन होता है, ठीक है। आप इस चीज का ध्यान रखना है कि कॉम्प्लेक्स है तो सबऑर्डिनेटिंग होगा और compound sentence है तो उसमें कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन होगा। जैसे कि कौन कौन से कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन है, एंड होगा, बट होगा, सो, देयरफॉर, अदरवाइज, और, else, nor, while, for, whereas, still, yet, ये सारी क्या है, कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन है, ठीक है। ये क्या करती है, कोऑर्डिनेट करती है, ठीक है। तो कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं हम लोग, ठीक है, compound sentences की। तो my brother came and he handed over money to me, ठीक, मेरा भाई आया और मुझे क्या दी, मेरे हाथों में क्या थमा के गया, तो पैसे थमा के गए। She is rich but she is not, ठीक है। स्पीक और यू विल डाई, या तो बोलो या फिर तुम्हें मार दिया जाएगा, ठीक है।
नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है what is a clause. Clause होता क्या है? तो लास्ट क्लास में भी मैंने आपको बताया था क्लॉज क्या होता है, ग्रुप ऑफ वर्ड होता है जो एक सेंटेंस बनाते हैं, ठीक है। उनके पास भी क्या होता है, एक सब्जेक्ट होता है और एक फाइनाइट Verb होता है, ठीक है। तो उसी को हम बोलते हैं क्लॉज। उनके पास क्या नहीं होता है, तो पीरियड नहीं होता है, ठीक है। तो ऐसा सेंटेंस जिसके पास अगर पीरियड नहीं होगा तो वो क्या कहलाएँगे, क्लॉज कहलाएँगे। सिंपल भाषा में समझो कि क्लॉज क्या है, एक ऐसा सेंटेंस है जिसके पास पीरियड नहीं है, और पीरियड मैंने आपको क्या बताया था, फुल स्टॉप या कॉमा नहीं है। तो उससे पहले जो भी सेंटेंस है वो क्या कहलाएँगे, क्लॉज कहलाएँगे, ठीक है। तो number of finite verb in a sentence joined by conjunction determine the number of clause, ठीक है। तो आपको नंबर ऑफ क्लॉज पहचानने होंगे, ठीक है। तो देख लेना कि कितने फाइनाइट Verb हैं, किसी भी कंजंक्शन से पहले जितने भी फाइनाइट Verb होंगे, ठीक है, ठीक है, तो उतने सारे उसमें क्या होंगे, क्लॉज होंगे, ठीक। बात कर ले टाइप्स ऑफ क्लॉजेज, क्लॉजेज कितने टाइप्स के होते हैं, तो मेनली उसके बिहेवियर पे हम लोग क्लासीफाई करते हैं क्लॉज को टू टाइप्स में, ठीक है। उसके बिहेवियर पे हम लोग क्या करते हैं, क्लासीफाई करते हैं। तो पहला क्या होता है, मेन क्लॉज और इंडिपेंडेंट क्लॉज, ठीक है। तो जो मेन होगा वो हमेशा इंडिपेंडेंट होगा, ठीक है। तो ऐसा समझ लो मेन क्लॉज आपके फादर, ठीक है। तो फादर क्या होते हैं, आपके फैमिली में मेन हिस्सा होते हैं, और ये क्या होते हैं, इंडिपेंडेंट होते हैं, किसी पे आश्रित नहीं होते। सबऑर्डिनेट क्लॉज और डिपेंडेंट क्लॉज, ये क्या है, हम लोग, ठीक है। जैसे कि जो सन होते हैं, ठीक है, वी या हमारे सन्स जो होते हैं, जो सन होते हैं वो क्या होते हैं, जो चिल्ड्रन होते हैं वो डिपेंडेंट होते हैं, किस पे, तो फादर पे। तो ये क्या हो जाएँगे, सबऑर्डिनेट क्लॉज हो जाएँगे या डिपेंडेंट क्लॉज बोल सकते हो आप, ठीक है। तो मेन क्लॉज क्या होता है, a main clause is a group of word with a subject and a verb. It is one that can stand alone and make complete sense. That is why it is called as independent clause. तो ऐसा क्लॉज जो अकेला ही एक कंप्लीट सेंस दे। जैसे कि अगर आपके फादर खड़े होते हैं, ठीक है, अकेले खड़े होते तो वो फैमिली को रिप्रेजेंट कर देते, ठीक है। उनसे ये नहीं पूछा जाता आप किसके बेटे हैं या कुछ, ठीक है। उन्होंने अपना एक नाम कमा रखा है, ठीक है, तो बोल अपने फादर को सब जानते हैं, ठीक है। तो उनके होने से आपको पूरा कंप्लीट सेंस मिलता है, ठीक है, वो किसी पे डिपेंडेंट नहीं होते। तो वैसे ही है मेन क्लॉज और इंडिपेंडेंट क्लॉज, ये किसी पे डिपेंड नहीं होते, ठीक है। कुछ एग्जांपल देख लो, I know how to drive a car, ये किसी पे डिपेंड नहीं है, ठीक है। कंजंक्शन से पहले देख लो, एक ये क्लॉज हो गया कि मुझे क्या आती है, कि कार कैसे चलाना है मुझे आती है, ठीक है, कंप्लीट सेंस है। इसके बाद कोई क्वेश्चन नहीं हो रहा है कि क्यों, कैसे, क्या है, नहीं, ठीक है। आई एंजॉय राइडिंग बाइक्स, ये भी खुद में कंप्लीट सेंस दे रहा है कि मुझे बाइक चलाना बहुत पसंद है, ठीक है।
अब यहाँ पे कंजंक्शन लगा के हमने दो क्लॉजेज को जोड़ दिए कि I know how to drive a car but I enjoy riding bikes. ठीक है, मुझे पता है कि कार कैसे चलाया जाता है लेकिन मुझे बाइक चलाना बहुत ही पसंद है। ठीक है, मैं उसको एंजॉय करता हूँ। टुडे is Wednesday, ये भी खुद में कंप्लीट सेंस दे रहा है। I was not keeping well so I took a day off. ठीक है, तो ये क्या है, खुद में एक कंप्लीट सेंस दे रहा है। जैसे देख लो, it was my sister's birthday yesterday. ठीक है, तो ये खुद में एक कंप्लीट सेंस दे रहा है, इससे कोई क्वेश्चन नहीं पूछा जा रहा है, ये कहीं से किसी से जुड़ा नहीं है। ठीक है, however she did not want to celebrate, ये भी खुद में है, she did not want to celebrate, वो सेलिब्रेट नहीं करना चाहती थी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है सबऑर्डिनेट क्लॉज और डिपेंडेंट क्लॉज। तो ऐसा क्लॉज, ठीक है, जो किसी पे डिपेंडेंट होगा, ठीक है, तो उसी को बोलेंगे सबऑर्डिनेट क्लॉज और डिपेंडेंट क्लॉज। ठीक है, तो जो सबऑर्डिनेट क्लॉज होते हैं वो मेन क्लॉज की तरह अकेले नहीं रह सकते। ठीक है, वो एक कंप्लीट सेंस नहीं देंगे, उनकी बातें अधूरी रह जाएगी। ठीक है, तो उसके लिए हमें एक सेंटेंस चाहिए होगा जो उनकी बातें को क्या करे, पूरी करे। ठीक है, तो dependent clause can be divided into types based on their function. तो फंक्शन के आधार पे हम डिफरेंट टाइप्स में डिपेंडेंट क्लॉज को क्या करते हैं, क्लासिफाई करते हैं। तो कौन-कौन से हो जाएंगे, Noun क्लॉजेस जो Noun से बने होंगे, एडजेक्टिव क्लॉजेस जो एडजेक्टिव से बने होंगे, एडवर्ब क्लॉजेस होंगे, कंडीशनल क्लॉजेस होंगी, relative clause, comparative clause, verbless clause and complementary clause. ये सारी क्या है, इसके पार्ट्स हैं। ठीक है, इन पार्ट्स में हमने डिपेंडेंट क्लॉज को क्या किया, डिवाइड किया। आइए एग्जांपल से समझते हैं। तो कुछ एग्जांपल हैं डिपेंडेंट क्लॉज की। आफ्टर वी रीच होम, ठीक है, घर पहुंचने के बाद। तो आपके मन में एक सवाल होगा कि घर पहुंचने के बाद आखिर हुआ क्या, ऐसा क्या हुआ कि इसने कहा घर पहुंचने के बाद। ठीक है, तो ये कंप्लीट सेंस नहीं दे रहा, ये क्या है, डिपेंडेंट है। किस पे, तो वी वॉच अ मूवी। तो घर पहुंचने के बाद हमने क्या किया, एक मूवी देखी, अच्छी सी मूवी देखी। तो अब कंप्लीट सेंस है कि हम घर पहुंचे उसके बाद हमने मूवी देखी। लेकिन यहाँ पे पूछा था घर पहुंचने के बाद, तो आपके मन में एक सवाल आता है कि घर पहुंचने के बाद आपने क्या किया। ठीक है, तो ये डिपेंडेंट है। Everybody knows the boy who won the best outgoing student award. ठीक, my mom asked me to call her as soon as I boarded the bus. ठीक, आप इस सेंटेंस को पढ़ो, as soon as I boarded the bus, जैसे ही मैं बस पे चढ़ा, ठीक है, बस से आगे बढ़ा, तो उसके बाद क्या हुआ, आप बस से आगे बढ़े या आप बस पे जैसे ही चढ़े तो उसके बाद हुआ क्या, कोई भी आपसे सवाल पूछेगा कि आखिर आ, आगे क्या हुआ, तो ये कंप्लीट सेंस नहीं दे रहा। तो मेरी मम्मी ने क्या कहा कि उसको कॉल कर लो, ठीक है। While we were waiting at the bus stop, ठीक है। आप किसी को कह रहे हैं कि हम बस स्टॉप पे बस की इंतजार कर रहे थे तभी, तो लोग पूछेंगे तब क्या हुआ, ठीक है, आप जब कर रहे थे इंतजार तो कुछ तो हुआ होगा, आगे की बात बताओ, ठीक है। तो आप बताते हो कि we saw a monkey snatching a snack from a little boy, तो हमने एक बंदर को देखा जो छोटे बच्चे से क्या कर रहा था, स्नैक्स चुरा रहा था, उससे छीन रहा था, ठीक है। तो ये जो आपने सेंटेंस कही while we were waiting at the bus stop, तो ये क्या है, एक डिपेंडेंट क्लॉज है, ठीक है, ये एक कंप्लीट सेंस अकेले नहीं दे रहा है, ठीक है। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई हो। तो आगे बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट मैंने आपके लिए होमवर्क क्वेश्चन दिया, इसमें 10 क्वेश्चन है, इसमें आपको आइडेंटिफाई करना है कि कौन सा इंडिपेंडेंट क्लॉज है और कौन सा डिपेंडेंट क्लॉज है, ठीक है। तो ये सब आप लोग होमवर्क में करना, ठीक है, जरूर ट्राई करना ताकि आपका कॉन्फिडेंस बूस्ट होगा कि हमने जो पढ़ा है वो चीज हमारे दिमाग में गई या न गई, ठीक है। और इसका डिटेल सॉल्यूशन भी है, ठीक है, तो आप एक बार सॉल्यूशन भी देख लेना, लेकिन सॉल्व करने के बाद, खुद से सॉल्व करने के बाद जहां पे भी अटकोगे सॉल्यूशन एक बार देख लेना, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। आई होप आपको आज की क्लास अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों में वीडियो को शेयर करना ना भूलें जो english grammar पढ़ना चाहते हैं एकदम बेसिक लेवल से, ठीक है। तो उन सभी दोस्तों को वीडियो को जरूर से जरूर शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, कुछ नया कंटेंट लेके आऊंगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, टेक केयर।